ऐसी अनोखी खोजों में या फिर ऐसी चीजें बनाने में लगे रहते हैं जिनके गुणों को देखकर हम अपनी आँखों पर भी भरोसा नहीं कर पाते हैं। फिर चाहे वो ऐसा पानी हो जिस पर इंसान आसानी से चल सकते हैं या फिर ऐसे कपड़े जिने कितने भी कोशिश करने पर पाने से भीगाना नामुम्किन है। इस दुनिया में ऐसा ही कुछ अनों के मेटीरियल्स मौजूद हैं जिने देखकर आपकी आँखें चमक उठेंगी। और आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसा ही कुछ अव विश्वसनिय पतार्थों से रूबरू करवाने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा जरूर देखिए क्योंकि आज आपका दमाद गूमने वाला है। ये शक्स जो केमिकल स्प्रे कर रहा है इसे पोली यूरिया नाम से जाना जाता है। इसको मुख्य रूप से दो कंपोनेंट आइसो साइनेट और पोली ओल को मिलाकर बनाया जाता है। अधोडी से मार खाने पर भी अपनी पकड बनाया रखने वाले पोली यूरिया की खास बात ये है। जब आप इसे किसी सरफेस पर हाई प्रेशर और हाई टेंपरिचर के साथ चड़कते हो तो ये सिरुफ 20 सेकंड्स में लिक्विड स्टेट से 100% सॉलिड स्टेट में बदल जाता है। तेजी से सूखने की प्रॉपर्टी के साथ इसकी एक और शांधर प्रॉपर्टी है जो है 400% फ्लेक्सिबिलिटी जहां खुद ही देख लीजिए कैसे इसे तरबूज और सिमेंट ब्लॉक वाल के ऊपर छड़कने के बाद जब इसे हतोड़ी से बार-बार लगातार मारा ग पॉलियूरिया का इस्तेमाल सता को मजबूत वाटर प्रॉफ और जंग खाने से बचाने के लिए किया जाता है ये एक सर्किट स्क्राइब है जो एक तरह के कंड़क्टिव सिल्वर इंक है जिससे आप कोई भी सिंपल सर्किट पेपर पर बना कर उसे टेस्ट करके और जला के देख सकते हो इससे बच्चे कॉंपलेक्स सर्किट को बड़े आसानी से समझ सकते हैं आप इसे अमिजॉन पर खरीज सकते हैं अभी आप जो कारणामा स्क्रीम पर देख रहे हैं उसे लुबोर लेंस कहा जाता है ये एक प्रकार का प्रे स्नेल लेंस जो पुरानी टीवी आदे में पाया जाता था इसी सतापर सैकडों छोटों छोटे प्रिजम होते हैं जो कुछ हद तक पोल राइजर की तरह काम करते हैं यानि एक एक एक्जेस के लाइट को डिरेक्ट पास करता है और दूसरे एक्जेस को डिफूज करता है मतलब कि एक तरफ की कोई भी चीज पूरी तरह से गायब ही हो जाती है इस पर डिटेल वीडियो हम बाद में जरूर बना सकते है भूली का त्योहार आ रहा है ऐसे में हम सभी को कपड़े भीगने का डर तो जरूर सताता है लेकिन अगर हम आपसे कहें कि इस दुनिया में ऐसे कपड़े भी मौजूद है जो पानी से गीले होते ही नहीं है जी हाँ और सिर्फ कपड़े ही क्यों आप इस पदार्त की कूटिंग जिस भी चीज के उपर कर दो वो भीग ही नहीं सकते चाहे वो कागज हो या फिर कोई इलेक्ट्रोनिक डिवाइस बले ही पाने को तुरंत सोखने वाला टीशू फेपर ही क्यों न हो आप वीडियो में देख रहे हैं कि कोई रबर के बॉल्स नहीं है बलकि पानी की बूंदे हैं जिनने ये कपड़ा बिलकुल भी अब्जॉर्ब नहीं कर रहा है दरसल ये प्लाजमा ट्रीटेड हाइड्रो फॉबिक फैबरिक है हाइड्रो मतलब पानी और फॉबिक मतलब ना पसंद करने वाला आसान शब्दों में इस कपड़े को गीला करना बेहद मुश्किल है ऐसी सर्फेस पर पानी की बूंदे बिलकुल इलास्टिक बॉल की तरह जम्प कर सकती है 1970 के दशक से नैचिरल हाइड्रोफॉबिक प्रोपर्टीज वाले कमल के पत्तों को observation में रख कर इस तरह के अल्ट्रा हाइड्रोफॉबिक मेटीरियल बनाएगे कोटिंग करते वक्त ये सता पर एयर बैरियर भी क्रियेट कर देते हैं जिससे इनकी खास्यत में चार चांद लग जाते हैं है न शांदर चीज़ आप इसे किस चीज़ पर लगाना चाहेंगे कॉमेंट में ज़रू बताईए इसी प्रकार जब रेट को हाइड्रोफोबिक कमपाउंड से ट्रीट किया जाता है तो हमें मैजिक सैंड मिलती है जिसे हाइड्रोफोबिक सैंड भी कहते हैं यानि इसे चाहें आप पानी में डुबो दें लेकिन वो गीली होती ही नहीं है जो दिखने में काफी सैटिस्फाइंग लगता है अगर आपको स्नोफॉल पसंद है लेकिन आपके यहां बरफ नहीं गिरते तो फिक्र मत कीजिए बिलके अपने खुद की बरफ बनाईए जी हाँ वीडियो में दिख रहा पोली स्नो एक सूपर अब्सॉर्बेंट पॉलिमर पदार्थ के रूप में जाना जाता है जब आप इसमें पानी मिलाते हैं तो अपने वजन से कई गुना ज़ादा पानी को अब्सॉर्ब कर लेता है और कुछी सेकंड्स में अपने साइस से 100 गुना ज़ादा एक्स्पैंड होकर स्नो जैसा रूप ले लेता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि पानी मिलाने से पॉलिस नो पदार्थ की पॉलिमर चेंज में तेजी से एक दूसरे के साथ क्रॉस लिंकिंग होने लगती है जिसके वज़े से पानी डालने के बावजूद ये लिक्वेड या जैली स्टेट के बदले सॉलिड स्टेट में बदल जाते है इसका इस्वाल डाइपर हेयर जैल आदी में होता है अगले रोमांचक मैटीरियल निटी नॉल की प्रोपर्टी देखकर हमारी तरह आपकी भी आँखे खुली की खुली रह जाएंगी दरसल निकिल और टाइटेनियम नाम के दो मैटीरियल को समान मातरा में मिलाकर निटी नॉल बनाया जा सकता है इस material की खास्यत यह है कि आप चाहें इसे कितने भी अलग-लग तरीकों से मोड़ें लेकिन जब high temperature liquid ये gas state वाले पदार्थों के contact में आता है तो इनके बीच में heat exchange होती है तब ये फिर से अपने normal shape में वापस आ जाता है Nittinol की इस property को memory effect के नाम से जाना जाता है Nittinol का इस्तमाल बहुत सारे industries जैसे की mechanical robotics में किया जाता है दोस्तों दुनिया भर में plastic pollution तेजी से बढ़ रहा है और ये सबसे ज़्यादा पानी, cold drinks और juice की bottles की वज़े से होता है इसी समस्या का समाधान notpala नाम की company लेकर आई है उन्होंने ओहो नाम की एक ऐसी जिल्ले बनाई है जो किसी भी प्रकार के तरल पदार्थ को अपने अंदा स्टोर कर सकती है ओहो को समुद्री सिवार यानि सीवीड और समुद्री पौदों से बना जाता है खास बात यह है कि ये मेटीरिल कुदरती और बायो डीग्रेडिबल और खाने की युग्य है यानि कि ओहो में भरी हुई किसी भी ड्रिंक को पीने के लिए आपको सिर्फ इसे अपने मूँ में रखकर चबाने की ज़रूरत है इससे पैकेजिंग में होने वाले प्लास्टिक के इस्तिमाल को जड़ से खत्म किया जा सकता है अगला अनोखा मेटीरियल फरनीचर इंडेस्ट्रे में कमाल की करांती लेकर आया है ये है वुडोलेक्स कंपनी दोरा बनाया गया MDF Flex Board वैसे तो ये प्लाइवुड की तरह ही एक इंजिनियर वुड है लेकिन इसकी खास बात यह है कि इसे गरम करके आप किसी भी शेप में मोड सकते हो क्योंकि गरम करने पर इस बोर्ड की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ जाती है जहां पहले किसी भी शेप को बनाने के लिए लकडी को बहुत ज़ादा गिसना और जोड़ना पड़ता था वहीं अब MDF Flex Board की मदद से लकडी का वेस्टेज भी बहुत कम हो गया है और काम करने का तरीका भी असान हो गया है दोस्तों, पानी एक निटोनियम फ्लूइड है यानि की आप इसमें उचाई से छलांग लगाए या फिर आराम से पैर रखें आपके पैर पानी के अंदर जाएंगे ही जाएंगे लेकिन कैं आप जानते हैं कि नॉन-निटोनियम नाम के फ्लूइड भी उते हैं जिनके खासियत यह होती है कि अगर आप इस पर कुछ जोर से भैंकते हैं या मारते हैं तो ये solid की तरह बरताओ करते हैं वहीं अगर आप इसमें धीरे से कुछ डुबोने की कोशिश करते हैं तो ये liquid की तरह बरताओ करता हैं यानि ये Newton के law को follow नहीं करते हैं भाई मुझे तो इन युवाओं को इस नौन-Newtonian fluid के साथ खेलते हैं यही ख्याल आ रहा है कि इस fluid के साथ अलग-लग experiment करने में जो मज़ा आएगा ना शायद वो famous tv series देखने में नहीं आएगा